Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, Telugu second language 10th class के लिए कुछ वेरी इंपॉर्टेंट Answers मैं सॉल्व कराने वाला हूं और कुछ Answers एक्सप्लेन करने वाला हूं। इससे पहले ऑलरेडी मैंने दो लेसन्स अपलोड कर दिया है और इन दो लेसन्स के डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। वो दो लेसन्स भी है विथ ग्रामर, आपको कहीं पर से ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये చల్దులు ఆరగించుట ये लेसन मैंने अपलोड कर दिया है और उसी तरह नेक्स्ट ये పొడుపు కథలు ये भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, आपको लिंक मिल जाएगा। इससे पहले सभी स्टूडेंट से एक निवेदन है कि आप अगर इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि एजुकेशन से रिलेटेड हर वीडियो तुरंत आप तक मिलता रहे। With grammar with Answers मैंने अपलोड कर दिया है। आज मैं अपलोड करने वाला हूं इस लेसन से रिलेटेड जनरल Answers, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि मेरे स्टूडेंट TELUGU में किसी भी तरीके से प्रॉब्लम फेस करे। मैं ये चाहता हूं कि सभी स्टूडेंट्स TELUGU में अच्छी तरीके से पास हो, क्योंकि हम जानते हैं सीसीई में क्वेश्चंस कहीं से भी दे सकता है, तो हर तरीके से हमको तैयार होना चाहिए। तो इस लेसन्स के ऑलरेडी मैंने Answers अपलोड कर दिया है। इस लेसन देखेंगे आप तो बैक साइड में ये सारे ये Answers, सारे Answers मैं कॉन्सेप्ट वाइज अपलोड कर दिया है। अब मैं अपलोड करने जा रहा हूँ ये Answers. విని ఆలోచించి మాట్లాడండి, मतलब इसको सोच समझ कर बात कीजिए इस Answers को। अब देखिए फर्स्ट यहाँ पे क्या दिया गया है, కథలు పొడుపు కథలు తేడా ఏమిటి। कहानियां और పొడుపు కథలు मतलब रिडल्स, ये दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है आपको पहचानना है। तो यहां पर देखिए इसका आंसर यहां पर है। కథ అంటే కల్పించబడినది। कहानी किसको कहते हैं? हम एक इमेजिन करके लिखने को कहानी कहते हैं। ఇందులో ఒక అంశాన్ని తీసుకుని इसके अंदर एक सब्जेक्ट को लेकर కొన్ని పాత్రలు కల్పించి कुछ कैरेक्टर्स उसके अंदर बनाकर या कुछ कैरेक्टर्स डालकर వారి మధ్య సంభాషణ చెప్పడం, उनके बीच एक कन्वर्जेशन कराना। సమాజానికి కావలసిన సొసైటీ को ज़रूरत रहे सो నీతిని माने मोरल एक्टिविटीज़ को కథల स्टोरीज में పాత్రల ద్వారా स्टोरीज के कैरेक्टर के द्वारा పిల్లలకు చెప్పడం, बच्चों को बतलाना। मतलब क्या है कि कहानी किसको कहते हैं? एक कोई भी एक स्टोरी तैयार करके उसके अंदर कुछ कैरेक्टर्स बनाकर उसको प्रदर्शित करके लोगों को बतलाना ताकि इजीली समझ में आए, और स्टोरी में एक हमको लेसन होता है उसी को स्टोरी कहते हैं। పొడుపు కథ का मतलब అలాగే పొడుపు కథలు అంటే राइडल्स का मतलब गूढ़ భావం గల निगूढ़ प्रश्न, बहुत गहरी मीनिंग वाला हम सॉल्व नहीं करने वाला एक क्वेश्चन, माने एक पजल समझिए। ఒకరు చిక్కు ప్రశ్న వేస్తే వేరొకరు జవాబు చెప్పాలి। एक जने पजल अगर कहेंगे तो दूसरा जवाब बोलना, उसी को हम कहते हैं పొడుపు కథలు। इस तरह ये हो गया। और इसके अंदर से देखिए आलोचना, ये भी आपके क्वेश्चंस में Answers है, ये भी एग्जाम में पूछ सकता है, इसलिए मैंने ये भी अपलोड करने की कोशिश किया है। देखिए ఆకాశంలో మెరుపుల్ని కురిసే వానల్ని చూస్తుంటే మీకు ఏమనిపిస్తుంది? आसमान में चमक और बरसते हुए बारिश को देखे तो आपको क्या, మీకు ఏమని क्या सूझता है या क्या आपको महसूस होता है? इसका आंसर ये देखिए, ఆకాశంలో మెరిస్తే కళ్ళు జిగేలు ఉంటాయి। जब भी आसमान में चमकेगा तो हमारे आंख एकदम रोशनी से चमक जाते हैं, जिगल कहते हैं। కురిసే వానల్ని చూసి మనసు ఆహ్లాదకరంగా ఉంటుంది। बरसते हुए बारिश को देखेंगे तो हमारा दिल एकदम आ, सूना हो जाता है, सूना मतलब एकदम सुहाना हो जाता है, सॉरी सुहाना हो जाता है। మరియు వాతావరణం చల్లబడుతుంది और एटमॉस्फेयर पूरा कूल हो जाता है। ये हो गया। आप चाहे तो ओन से भी लिख सकते हैं, ये मैंने ओन से लिखा है। గడ్డు సమస్య అంటే మీకు ఏమర్థమైంది? గడ్డు प्रॉब्लम का इसका मतलब आप इससे क्या समझते हैं? तो यहाँ पर देखिए గడ్డు సమస్య का, గడ్డు సమస్య అంటే సమాధానం తోచని ప్రశ్న। గడ్డు సమస్య का मतलब ऐसा क्वेश्चन जिसका हमको आंसर पता नहीं हो। ఈ సమస్యను పరిష్కరించాలంటే इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करना चाहते हैं तो యుక్తిగా ప్రవర్తించి अक्लमंदी से प्रवर्तन करके, अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए పెద్దవాళ్ల సహాయం बड़ों की मदद से తీసుకొని लेकर సమస్యను పరిష్కరించాలి। इस प्रॉब्लम को सुलझाना माने एक पजल है समझिए। कोई अगर एक पजल डाले तो हमको नहीं सुझा तो हम क्या करते हैं, किसी से मदद लेते हैं, उसी को हम कहते हैं। ये एक हो गया। और उसके बाद यहाँ पर भी देखिए ఆలోచించి మాట్లాడండి, ये भी आपके Answers है। కథల ముడి విప్పమంటే ఏమర్థమైంది, माने जो पजल्स होते हैं उसको सुलझाना, इससे आपको क्या समझ में आया? देखिए కథలో ఉన్న కాఠిన్యాన్ని తొలగించి తొలగించి సరళంగా చేసి వాస్తవాన్ని ప్రదర్శించడం। माने पजल उसी को कहते हैं, उसके अंदर जो मुश्किल सवाल होता है उसको दूर करके एकदम सिंपल तरीके से उसके अंदर की सच्चाई को प्रदर्शित करना या सच्चाई को बतलाना, उसी को हम पजल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट एक देखिए తెలుగుతనాన్ని మర్చిపోకుండా ఉండాలంటే ఏం చేయాలి? Telugu, हम Telugu वाले हैं या तेलंगाना के हैं या आंध्र के हैं, अपने Telugu को नहीं भूलना तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए? Telugu हम तेलंग तेलंगाना के रहने वाले या Telugu बात करने वाले हम नहीं भूलें तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए? పురాతన విజ్ఞానంతో విజ్ఞానంతో माने पुरानी नॉलेज से సంబంధం रिलेशन తగ్గుతూ माने कम होते हुए మారుతున్న జీవన శైలిలో आजकल बदलाव अपने जीवन शैली में, अपनी लाइफ में, क्योंकि बहुत सारे पुराने चीज़ों को भूल रहे हैं, पुराने चीज़ों से रिलेशन हमारा ख़त्म हो रहा है। పాత ఆచారాల వస్తు విశేషాలు पुराने आचार के माने पुराने रहन सहन के వస్తు విశేషాలు किसी चीज़ के स्पेशलिटी పరిచయం पहचानत कराना పిల్లలకు ఏర్పడడం उसके बारे में पहचानत करा के बच्चों को बत बतलाना या बच्चों के सामने बोलना వల్ల वजह से తెలుగుతనాన్ని మర్చిపోలేరు। తెలుగుతనం को माने तेलुगु के तरह हम नहीं भूल सकते। तो मतलब किसी अब तेलुगु को नहीं भूलना है तो क्या करना, पुराने चीज़ों को याद दिलाना या पुराने बातों को उसको एक बार दोहराना, बच्चों को समझाना तेलुगु के बारे में। तो इस तरह हम करने से क्या होता है कि हम तेलुगु को नहीं भूले जैसा होता है, क्योंकि आजकल के रहन सहन में, आजकल के माहौल में हम क्या कर रहे हैं, पुराने चीज़ों को भूलते जा रहे हैं। तो उसको एक बार दोबारा याद कर लेंगे तो वो चीज़ों से हम नहीं भूल सकते। तो ये Answers थे, अच्छी तरह याद करना माय डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि कहीं से भी आपको सीसीई में पूछ सकता है। कंटिन्यूस कॉम्प्रहेंसिव एवोल्यूशन का मतलब यही है कि कहीं से भी पूछ सकता है। लेसन मैंने ऑलरेडी अच्छी तरह समझा दिया है, लेसन को एक से दो तीन बार आप समझिए, क्योंकि लेसन टफ लेसन है तेलुगु के अंदर इस बार, और Answers भी उसी तरह टफ है। तो आप एक दो तीन बार उसको रिवाइंड करते हुए सुनेंगे तो आपको अच्छी तरह कॉन्सेप्ट जहन में बैठ जाएगा। कॉन्सेप्ट अगर दिमाग में बैठ जाएगा तो क्वेश्चंस कहीं से भी आए आपको आसानी से आप लिख सकते हैं। ऑल द बेस्ट. वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। Best of luck all the students.